अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Betiyaan. क्या Fizza की प्रेगनेंसी Danish के दिल से Ayeza की tarap को ख़त्म कर देगी? वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। लाइक साहिब नगमा बेगम के साथ Fizza के घर आते हैं ताकि बेटी को इनविटेशन दे सके Ayeza की शादी के लिए। यहाँ पर आते ही नगमा बेगम जो है अपना काम शुरू कर देती है। सारी फैमिली बैठी है, तभी नगमा बेगम कह देती है, शुक्र है Danish तुम्हें चोट ज़रा कम लगी, मुझे तो लगा था चोटें बहुत गहरी होंगी इसलिए तुम Ayeza की शादी अटेंड नहीं कर सकोगे, लेकिन तुम्हें देखकर ऐसा नहीं लगता, मुझे लगता है कि तुम Ayeza की शादी पर ज़रूर आओगे। यहाँ पर सबको बहुत बुरा लगता है, माँ को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। अगले दिन डाइनिंग टेबल पर बैठी बातें सुना देती है, कैसे कर सकती है वो लड़की शादी, हमें जलील किया, हमें रुसवा कर दिया, ज़माने भर में कहीं मुंह दिखाने के काबिल ना छोड़ा, खुद शादी करके अपना घर बसा लेगी, ऐसा कैसे हो सकता है। Fizza डाइनिंग टेबल पर बिल्कुल खामोश बैठी है, लेकिन Danish अपनी माँ को चुप करवा देता है। लेकिन अपनी इंसल्ट का ख्याल तो अब Danish को भी आ गया, इसलिए Fizza जब उसे अकेले में मिली तो उसे कह देता है, बैग पैक करो और तुम यहाँ से चलती बनो, अब तुम्हारी इस घर में कोई जगह नहीं। ऐसा नहीं हो सकता कि तुम इस घर में राज करती फिरो और तुम्हारी बहन जिसकी वजह से मेरी इतनी इंसल्ट हुई वो आराम से शादी करके उस घर में राज करे, ऐसा तो मैं होने नहीं दूंगा, इसलिए तुम बैग पैक करो और यहाँ से निकल जाओ। Fizza बहन की शादी की वजह से कोई तमाशा नहीं चाहती, इसलिए चुपचाप बैग पैक किया और घर से निकलने लगी। रास्ते में सास देख लेती है, बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। आखिरकार मेरे बेटे ने तुम्हें घर से निकालने का फैसला कर ही लिया, अब जा रही हो तो हमेशा के लिए जाना, वापस पलट कर आने का कभी मत सोचना। Fizza घर गई तो घर जाकर किसी को अपनी परेशानी क्या बताए। घर में तो बहन की मेहंदी और हल्दी की रस्म चल रही थी, इसलिए सबसे कह दिया कि बैग इसलिए लेकर आई हूँ कि यहाँ पर कुछ दिन रह सकूँ, अपनी बहनों के साथ ये शादी इंजॉय कर सकूँ। अब बाप भी बहुत खुश हो जाता है और वो खुशी खुशी सबके साथ शादी अटेंड करती है। बहन की हल्दी की रस्म है, उसको उपटन भी लगाती है और कहती है, मेरी बहन कितनी खूबसूरत लग रही है, अल्लाह पाक हर बुरी नज़र से बचाए तुम्हें Ayeza। सब बहनें मिलकर खूब हल्ला गुल्ला करती हैं, डांस करती हैं, गाने गाती हैं और खूब इंजॉय करती हैं इस शादी को। दूसरी तरफ Danish जो है वो सोचों में गुम है। अब उसे Fizza से भी मोहब्बत होने लगी है। Fizza की सोचों में गुम है, Fizza का चेहरा उसकी आंखों के सामने से जाता ही नहीं। Fizza के लिए इसके दिल की ये tarap बता रही है कि इसके दिल में Ayeza की कोई जगह नहीं, जगह है तो सिर्फ Fizza की, क्योंकि एक बीवी जब आपके साथ रहती है, आपका कमरा शेयर करती है, आपके बेड पर सोती है, तो ऐसा मुमकिन ही नहीं कि शौहर को उससे मोहब्बत ना हो जाए। और ये मोहब्बत अब हमें Fizza के जाने के बाद Danish के दिल में ज़रूर नज़र आएगी। Danish की आंखों में सबको ये प्यार नज़र आने लगेगा।
फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है, क्या Danish का प्यार, Danish की मोहब्बत उसको मजबूर कर देगी कि वो Fizza को वापस ले आए, या Fizza प्रेग्नेंट हो जाएगी और उसको वापस आना ही पड़ेगा? लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अभी Danish के दिल में उसके लिए मोहब्बत जगेगी, अभी उसके लिए जगह बनेगी, प्रेगनेंसी तो बाद में होगी। आप इस बारे में क्या कहते हैं ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए अल्लाह हाफिज़।